पद्दी में रुची मसाले का लोगों लगाकर मसाले बनाने वाले कंपनी पर पुलीस ने कारेवाही करते हुए जिरूरी कापजात वो सेम्पर जपत किये रुची ग्रुप ओफ इंडस्ट्री के ओनर पदम जिंदल वर दिनेश जिंदल ने बताया कि हम सन 1992 से रुची ब्रांड के मसाले मार्केट में बेच रहे हैं इस वक्त बद्दी में हमारी 6 यूनिट हैं लोगों की सेहत का ख्याल रखते हुए हम इन मसालों की सूधत वगुणवत्ता का पूरा ध्याल रखते हैं जिसके लिए रुची ग्रुप ओफ इंडस्ट्री को पांच बार रास्ट्री पुर्सकर से सम्मानिज किया गया है इसमें कितने लोगों की ख्लाप जो है कारवाई कि जा रहे हैं यहां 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 पिस नाम से जो है प्रटक्ति की जो कॉपिरेट रहे हैं और फिरुची प्रुपिर जो कि अपनी पहचान को चुपाने के लिए किसी को मदर चैस नाम नहीं लेना चाहती चुकि इन्होंने लोगों की सेहत से खिलवाड किया चुरू से आज तक और आज इनका माल नहीं भी करे उसमें मनहोर में बनाए चैंग में बनाए जो कि लोगों की सेहत से शर्याम खिलवाड कर रहे हैं तो लोगों को इससे स्तर्क रहना चाहिए और प्रशाशन को इनके खिलाफ सक्से सक्क कारवई करनी काहिए मेरी चंता से अपील है कि रूची ओरिजिनल देखकर ही लें सर रूची मसालों मसाले जो आपकी कंपनी है उसके नाम पर जो डूबली केसी की जा रही उसके उपर थोड़ सा ब्रीफ करेंगे क्या चल रहा है और कैसे चल रहा है और आपको कैसे बना चला यह देखिए यह MMD Global Foods के नाम से एक कंपनी है एक बार इधर करिए प्लीज कैमरा बदी में जो की पहले मजर चोईस के नाम से मसाले बनाते आ रही थी मनोहर चैंग ऐसे और इन्होंने पता नहीं कितने घटिया घटिया ब्रैंड निकाले हुए हैं जो कि सिरफ मिटी भरते थे अपने मसालों की टब्बी के अंदर या किसी चीज दें लोगों की जिंदिगी साथ वो खेल रहे थे कोई भी बन्दा इनका मसाला खाके अपनी हेल्थ को ठीक नहीं रख सकता था ये लोग ऐसे लोग हमारे खुद के ब्रैंड को अपने नाम से बना के बेचने की मत कर रहे हैं इन्हें हमने बहुत अराम से पहले कहा कि हाँ अट जाए आप लोग मत करें ये लोग बट इमाने नहीं तो हमने पुलिस पे कंप्लेंड करिया आज देखते हैं पुलिस वाले क्या इसका एक्शन लेते हैं क्या इसका नतीजा निकालते हैं हम तो यही चाहेंगे कि ऐसे घटिया चीजे बनाने वाले लोगों की हेल्थ के साथ खिलवार करने वाले लोगों को आप अंदर कर और इनकी फैक्टरियां सबकी बंद करें कभी भी ये लोग अब इस जगा पर ना दिखें हमें थैंक यू